हमने result sheet, loan sheet, cell sheet कर लिया अब हम शुरुआत करने है formula की हमने a1 से लेके a10 तक कुछ data लिखा वा कुछ value लिखी गया है हमने एक दो cell क्या कर दिये, blank कर दिये और एक दो में लिख दिया हमने text ठेक है, यह text लिख दिया हमने यह पर कुछ भी अगर हमें यह पता करना है कि a1 से लेके a10 तक किस-किस cell में value है अगर हमें यह पता करना है तो formula हम यहाँ पर use करेंगे count का, क्या use करेंगे count का formula, count लगा है bracket start किया a1 से लेके a10 तक अगर हमें यह पता करना है कि value कौन से कौन से में value मतलब number कौन से कौन से में है तो यह कहता है 7 cello में है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो data तो 10 cello के अंदर है लेकिन 1 blank है और आपका 2 में क्या है text है तो जो count का formula है यह क्या करेगा आपका सिरफ value value जो है वो count के बताएगा value मतलब number बाके किसी से कोई मतलब इसको नहीं है लेकिन आप चाहते हैं कि सभी कुछ count करें tax b, number b, alpha b सब कुछ count करें तो आप लगाएंगे count a count बोलते हैं bracket start करना कभी भी formula लिखोगे formula के बीच में कभी भी ध्यान रखना gap नहीं आता है space space कहीं भी नहीं आता है अगर आप गिनना चाहते हैं count करना चाहते हैं blank cell कि इस area के अंदर blank cell कितने है या कौन से कौन से है तो आप लगाएंगे count blank count blank क्या करेंगा खाली cell आपको गिनके बता देगा यह है count का formula लेकिन अगर आप count करना चाहते है condition के इसाप से condition का मतलब यहां पर यह कि मैं चाहता हूँ कि मुझे यह बताया जाए कि इस area के अंदर कितनी ऐसी value है जो आपकी 60 से बड़ी है या 70 से बड़ी है या 80 से बड़ी है तो count के साथ में लगाना if range डालना then coma double course के अंदर double course में डालना criteria double course लिखा double course के बद हमने बोला बड़ा होना चाहिए किस से बड़ा होना चाहिए हमने ले लिया 60 से बड़ा हम यह चाहते हैं कि इस range के अंदर हमें count करके बताए जो value बड़ी है किस से 60 से बड़ी value है वो कितनी है आपकी 3 है आप count कर सकते हैं 3 दिखाएगा आपको अच्छा यह सभी को पता है यह बड़े का है ठीक है यह चोटे का है और यह एकवल का है यह तो पता ही सभी को कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर आपको याद होगा मैंने sum करना सिखाया था sum आप normally कर लेते हैं जैसे आप में पहले किया था कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन अगर आप sum में भी if लगाना चाहते हैं आप चाहते हैं sum हो a1 से लेके a10 तक लेकिन सिरफ उनी का हो जो बड़ी है 80 से तो पहले total सभी का हुआ total आया 407 लेकिन अब total हुआ सिरफ 80 से बड़ी value का जो कि इनका और इनका है ऐसे आपको मैंने average निकालना सिखाया था सेम तरीक आपका आपका है तो से आपको पहले भी निकाला था कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन अगर हम average में भी लगा देते हैं क्या average average if एक second A, V, E, R, A, J, average bracket if लगा, bracket start किया A1 से लेकि A10 तक की average निकालना लेकिन उनी की निकालना जो value बड़ी है 60 ले लेए ठीक है ना तो पहले average निकालना सिखाया निकालना अब किसके निकालना सिखाया साथ से बड़ी वाल होगे हमने एक cell में लिखा हुआ है राम कुमार सर्मा small में लिख देता हूँ राम कुमार शर्मा small में capital में है small में है अगर मैं इसको capital में convert करना चाहता हूँ तो यहाँ पे formula यूज होगा upper का upper लगाया bracket start किया cell में डाला enter किया अगर मैं इसी को लिखना चाहता हूँ lower lower मतलब छोटे के अंदर किसको e2 वाले cell के matter को छोटे में आगया अगर हम चाहते हैं हर word का पहले character बड़ा हो जाए तो इसके लिए use करें किसको उसकरेंगे proper को upper lower और proper upper का मतलब पूरा बड़ा lower का मतलब सारा चोटा proper में हर word का पहले character बड़ा अच्छा दो odd value है कि even value है दो मेरी even value है लेकिन इसको अगर मुझे convert करना है odd value के अंदर तो मैं लगाऊँगा odd दो odd है या नहीं वो से बड़ा नहीं पड़ता लेकिन देखो अगर आपने जो cell लिया है हमने बोला E7 के अंदर जो value है वो हमें नहीं पता क्या है लेकिन उसको odd में convert कर दो अगर वो पहले से odd होगी तो कुछ नहीं करेगा नहीं होगी तो उससे next value में convert कर देगा same हमने आप लिखा 3 3 मेरा odd value है लेकिन मैं इसको convert करना चाहता हूँ even के अंदर अगर वो cell की value already even है तो no change में नहीं है तो next में कर देगा जैसे मैंने याप 3 की जगा 4 लिख दिया तो 4 तो मेरा already even है ना तो देखो कोई changement हुआ नहीं वा लेकिन जैसे मैंने या 4 की जगा 5 किया 5 तो नहीं है क्या कर दिया 6 कर दिया next value में क्या कर देगा आपका convert कर देगा समझगे बात को अब हमें अगर ये पता करना हूँ कि हमने formula कोन से कोन से की है तो home के अंदर बटन दिया गया find find के अंदर आपको दिया है formula के नाम से option जो आपके सिरफ formula वाले cell को ही select करेगा और यहां से मैंने डाल दिया color अब मुझे क्या है कि value दिखाई दे रही है क्या formula दिखाई दे रहा है formula कहां दिखाई दे ता आपका ऊपर यहां के side में एक formula के अंदर function है जिसका नाम है आपका show formula जिससे आपको formula दिखाई देना start हो जाएगा लेकिन इसमें दिखाई थै कि आपका formula ही रहाएगा यह आपकी values हो है वो नहीं लेकिए आएगा ठीक है तो यह मैंने इसले किया तक कि आप formula क्या कर सको not कर सको समझगे बात को यह मैंने इसले किया है तक कि आप formula not कर सको तो मैंने ज्यादा नहीं करा है दस बारा formula कराए है पहले गवार बैटकी इनको करके देखो अच्छा उससे पहले एक छोटी सी बात हो समझगे बहुत important बात है most important बात हमने यहापे राम लिखा हमने का इसको अपर में करना यू डवल पी यार अपर अपर किया बड़े में आ गया अब ये एक नहीं दस बारा नाम लिखें में राजू हो गया, राम हो गया, राजन हो गया, रानी हो गया इन सभी हो करना है तो हमने formula तो एक ही cell में लगाया है और मुझे क्या करना है सभी में लगाना है तो जो फॉर्मला आपने इसमें लगा है अगर आप चाहते हैं वही फॉर्मला सभी में लग जाए ऑटमेटिक तो इसको बोलते हैं कॉपी करना या बोलते हैं ड्रैक करना सेल के कोने में जाना कहां जाना कोने में जब कोने में जाओ तो छोटे प्लस का सिंबल आएगा आ रहा है कि नहीं आ आ रहा है अब छोटे प्लस सिंबल पर क्लिक करके उसको नीचे की साइड खीचना जहां तक आपको यह फॉर्मला कॉपी करना उसे होगा क्या आपका काम आस वह कुछ पूर्मला हो आपने डो वैल्यू प्लस की है यहां पर ड्रैक कर दो सब इस अपने आप रहे लेकिन प्रावलम क्या है प्रावलम कुछ नहीं है प्रावलम यह है कि देखो यह छोटे में लिखे में इनको हमने बढ़ा किया कहा पर यहां पर लिकिन होने कहा चीए त यह दोसर गडबड है, इसको होना तो यहां चीए न, यहां क्या मतलब इसका, तो एक बाद ज़्या द्यानुक न, आप जब इसके लिए मैं आपको एक प्रोसेस बता रहा हूँ, सबसे पहले इसको कॉपी करना, पॉपी कर से लिए, कॉपी करने के बाद, कहीं भी जाके सीध पेस्ट मत करना क्या नहीं करना फेस्ट नहीं करना पेस्ट के यहाँ जाना और यहां एक आपको बड़ दिखाई देगा जिसका नाम है पेस्ट वैल्यू देख I अज़ाने चारस अन्हेकश उस tahun aur गड्रैवल अचीडए ज़रह यहां न जरू कहब Jennie तो यह बहुत काम की चीज है, अब जब आपने उसकी value निकाल ली, तो इनको कर दो, delete, उनको यहां से क्या करके, cut, यह paste कर दो, तो कभी भी formula से value निकाल ली हो, अगर आप normal, देखो, अभी यहां पर formula ओड का लगावा है, मैंने copy किया, यहां simple paste किया, control V दबा के, आपने क्या देखा, क्या आया, formula ही आया है, हमें क्या चीए, value चीए, तो उसको सीधा paste मत करना कभी भी, क्या करना, select किया, copy किया, जहां आपको इसकी value रखनी है, जहां भी रखनी है, paste यह value लिखा होगा आपको, ठेक है, इस पर कर देना, अब सिरफ value आई ना कि आपका formula है, बहुत लिख लो, और लिख लो, सभी के सभी, ठेक है, यही formula बाकी तो उन्हें shorter बता है, आपको, जो मने formula भी करा है इसके अंदर, वो आपको यही formula है, यह लो